दोस्तों वर्बल कम्युनिकेशन ऐसी कम्युनिकेशन होती है, ऐसी बातचीत होती है जिसमें हम बोलकर या लिखकर अपनी बातों को या कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी अपनी अंदर की जो फीलिंग्स है उसे बयां करते हैं, यानी दूसरों तक पहुंचाते हैं। तो दोस्तों जब भी स्पोकन और रिटन की बात आती है, यानी बोलकर और लिखकर जब हम कोई चीज़ बता रहे हैं तो इसमें चार चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करती हैं। पहली है speaking, listening, writing and reading. Speaking का मतलब स्पोकन में ये आ जाता है दोस्तों कि कैसे हम बोल रहे हैं। जब भी कोई व्यक्ति अपनी कोई भी इंफॉर्मेशन को शेयर कर रहा है तो उसे चाहिए कि वो अपनी बात को बिल्कुल मतलब सही आवाज़ में, सही उतार चढ़ाव को बताते हुए, यानी सही पॉज लेते हुए बताएँ, जिससे दूसरा व्यक्ति आपकी बातों को सही तरीके से समझ सके और अपनी बात को आप सही तरीके से समझा सके। यानी आप सही से बोले, सही आवाज़ में बोलें, साथ में अ, हो सके तो सही, जैसे कि आप सपोज़ फ़ोन से बात कर रहे हैं किसी से, तो आप सही नेटवर्क में बात करें, जिससे आप दूसरे व्यक्ति आपकी आवाज़ को ध्यान से सुन सके। तो यहाँ पर स्पोकन में स्पीकिंग बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है कि आप किस तरह से कोई बात बोल रहे हैं। अब जब आपने कोई बात बोल दी तो दूसरे व्यक्ति को चाहिए कि वो उस बात को बहुत ही ध्यान से सुने, यानी लिसनिंग आ जाती है यहाँ पर, कि उस बात को ध्यान से सुने, सही वातावरण में सुने, यानी वहाँ पर शोर शराबा ना हो और मतलब शांत मन से सुने और सही नेटवर्क में सुने, यानी जिस मीडियम के ज़रिए से वो बात को सुन रहा है तो वहाँ पर सही मीडियम हो और साथ में मतलब सही प्लेटफॉर्म हो, सही सा, साथ में अच्छा नेटवर्क हो, तो लिसनिंग तभी हो पाएगी अच्छे से दोस्तों और आप दूसरे व्यक्ति को अच्छे से समझ पाएंगे। यहाँ पर तीसरा लिखा है राइटिंग, ये आपका रिटन में आ जाता है दोस्तों, राइटिंग एंड रीडिंग। अब राइटिंग में क्या है कि जब आप कोई चीज़ अपने लिख कर किसी को बता रहे हैं तो इसमें चाहिए कि वो सही शब्दों में लिखा होना चाहिए, साफ-साफ लिखा होना चाहिए और सही सही अपने साइंस का यूज़ होना चाहिए, जैसे कि कॉमा, क्वेश्चन मार्क या फुल स्टॉप, यानी पंक्चुएशन मार्क्स का सही से यूज़ होना चाहिए, जिससे दूसरा व्यक्ति उस बात को, आपके अंदर की जो भाव हैं उसे अच्छे से समझ सके। और जब आप कोई चीज़ लिख के भेज देते हैं तो वहाँ पर जब जो व्यक्ति उसे रीड कर रहा है तो रीडिंग में क्या चाहिए कि वो व्यक्ति बिल्कुल आराम से पॉज को देखते हुए ध्यान से, मतलब पंक्चुएशन मार्क्स जितने भी आपने यूज़ करें उसको देखते हुए ही पढ़े और शांत माहौल में पढ़े, जल्दी जल्दी ना पढ़े, जिससे उस बात को समझ सके। तो दोस्तों वर्बल कम्युनिकेशन ऐसी कम्युनिकेशन जिसमें हम बोलकर या लिखकर अपनी बात को किसी तक पहुंचाते हैं, अपनी बात को, यानी कि अपने अंदर की जो भी फीलिंग्स हैं, आप कैसा महसूस कर रहे हैं या किसी भी चीज़ को लेकर आपका क्या दृष्टिकोण है या कोई भी इंफॉर्मेशन जो आप दूसरों को तक शेयर करना चाहते हैं या कोई बात आप किसी को बताना चाहते हैं, तो ये सभी, यानी बात का मतलब कोई फैक्ट्स आप किसी को किसी के साथ शेयर करना चाहते हैं तो वो आपकी वर्बल कम्युनिकेशन में आ जाए, अंतर्गत आएगी। और इसमें speaking, listening and write writing and reading बहुत ही महत्वपूर्ण यो, योगदान इसका रहता है दोस्तों, महत्वपूर्ण मतलब है। Now जो हमारा वर्बल कम्युनिकेशन है दोस्तों, इसके कुछ टाइप्स भी हैं, दो टाइप्स से टाइप्स के होते हैं दोस्तों। सो जो पहला है हमारा हमारा वो वर्बल है, सॉरी ओरल है, और दूसरा है रिटन। तो ओरल क्या होता है दोस्तों? ओरल कम्युनिकेशन वो कम्युनिकेशन होती है जिसमें हम बोलकर कोई भी चीज़ बता रहे हैं, यानी मौखिक रूप से बताते हैं। वो मौखिक रूप फेस टू फेस हो सकता है, यानी कि हम कोई भी बात जब बोल रहे हैं तो वो मतलब आमने सामने होकर बात कर रहे हैं, वीडियो चैट के ज़रिए हम बात कर रहे हैं, वॉइस चैट के ज़रिए हम बात कर रहे हैं, या टेलीफोन मोबाइल फ़ोन पे बात कर रहे हैं, कोई भी लेक्चर्स हो गया, सेमिनार हो गया, या कोई वेबिनार हो गया। ठीक है दोस्तों, ये सभी हमारे किसमें आ जाते हैं, ओरल कम्युनिकेशन में। और दूसरा जो टाइप है वर्बल कम्युनिकेशन का, वो है रिटन कम्युनिकेशन। इसमें हम कोई भी अपनी जो बात किस तक पहुंचा रहे हैं या कोई भी इन्फॉर्मे इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं, वो लिख कर या फिर प्रिंट करके शेयर करते हैं, जिसमें आपका लेटर्स आ गए, साथ में डॉक्यू कोई भी डॉक्यूमेंट्स आ गया, कोई एप्लीकेशन या कोई भी आपका ईमेल आ गया, इस एस एम एस चैट्स आ गए दोस्तों, ये सभी हमारे किस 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 एग्जाम्पल हैं दोस्तों रिटन कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन के। अब आता है हमारा Non-verbalcommunication। दोस्तों Non-verbalcommunication ऐसी कम्युनिकेशन होती है जिसमें हम शब्दों का यूज़ नहीं करते, यानी जो भी बात हम बता रहे हैं दूसरों तक पहुंचा रहे हैं, उसमें हम मतलब कोई भी बात बोलेंगे नहीं, बोल कर नहीं बताते, उसमें कोई भी शब्दों का यूज़ नहीं होता, कोई भी वर्ड्स नहीं यूज़ किए जाते, यानी ये वर्डलेस कम्युनिकेशन होती है दोस्तों। तो हम कैसे बताएंगे फिर अगर कुछ बोलेंगे ही नहीं दोस्तों, तो हम अपने फेशियल एक्सप्रेशन के थ्रू बताते हैं, यानी इशारा करके बताते हैं दोस्तों। उसमें फेशियल एक्सप्रेशंस आ गए, हमारे बॉडी लैंग्वेज आ गया, या जेस्चर पोस्चर्स के ज़रिए हम बताते हैं। और कभी-कभी हम कोई साइन बनाकर भी बताते हैं जिससे दूसरा व्यक्ति इस बात को समझ जाए। आपने देखा होगा कई जगह पर बहुत जगह बहुत तरह के साइन बने होते हैं जिससे हमें पता चलता है कि हाँ इस डायरेक्शन में जाना है, या कोई भी तरह का डायग्राम बन, बना होता है जिससे पता चलता है कि हाँ, जैसे कि डेंजर का साइन बना देते हैं तो पता चल जाता है कि हाँ यहाँ पर डेंजर है, यहाँ पर ख़तरा है। या अपने हम आँखों से कई बार कई काफ़ी चीज़ें बताते हैं अपने आँखों के इशारों से, या अपने हाथों के हिलाकर, या जैसे कि हाय बोलना हमें, या कभी भी किसी से मिलते हैं, सपोज़ मैं आपसे मिलता हूँ तो मुझे बहुत खुशी होगी, तो अगर मैं उस चीज़ को व्यक्त करना चाह रहा हूँ अपनी खुशी को, तो मैं क्या करूँगा, स्माइल करूँगा ना। आप भी तो खुश होंगे मेरे से मिलकर, तो आप भी स्माइल करेंगे, तो उससे पता चल रहा है कि आप और मैं एक दूसरे से मिलकर बहुत ज़्यादा खुशी हैं। अगर सपोज़ आप से मैं पूछूं कि आ, क्या मैं आपको समझा पा रहा हूँ सब चीज़ों के बारे में, तो आप कैसे बताएंगे मुझे? आप मुझे गर्दन हिला, अगर मैं कहूँ कि बिना शब्दों का यूज़ करे बताइए, तो आप कैसे बताएंगे? आप इशारा करके ही बताएंगे। इशारा कैसे करेंगे? आप अपने गर्दन को हिलाएंगे। आप गर्दन को कैसे हिला रहे हैं अभी बताइए।
आप अपनी गर्दन को नीचे से ऊपर की ओर हिला रहे हैं, ऊपर से नीचे की ओर हिला रहे हैं, जिससे पता चल रहा है कि हाँ मैं बता पा रहा हूँ आपको अपनी बात। अगर मैं पूछूँ क्या मैं आपको समझा पा रहा हूँ ये सारी चीज़ें, अगर नहीं समझा पा रहा हूँ तो आप कैसे बताएंगे? आप अपनी गर्दन को लेफ़्ट और राइट की ओर मूव करेंगे, यानी जहाँ पर आपका लेफ़्ट हैंड है और जहाँ पर आपका राइट हैंड है, यानी लेफ़्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड की ओर अपनी गर्दन को आप ऐसे मूव करेंगे, हिलाएंगे, तो इससे पता चलेगा कि हाँ मैं नहीं समझा पा रहा हूँ। तो जब आप किसी बात को बता रहे हैं और वहाँ पर बोल कर नहीं बता रहे हैं और वहाँ पर आप इशारों के माध्यम से अपने अंदर की फीलिंग्स को या कोई भी इंफॉर्मेशन को बता रहे हैं, तब वो आपका Non-verbalcommunication में आ जाता है दोस्तों। तो जो Non-verbalcommunication है इसके भी कुछ टाइप्स हैं दोस्तों, जो कि यहाँ पर लिखे हैं, आप देख पा रहे हैं, जैसे कि किनेसिक्स हो गया आपका, और आर्टिफैक्ट्स हो गया, और प्रॉक्सी प्रॉक्सिमिक्स हो गया, और क्रोनमिक्स हो गया, वोकलिस्क हो गया, और हैप्टिक्स हो गया। So these are the examples of non verbal communication दोस्तों। हम ये जो भी टाइप्स हैं Non-verbalcommunication के दोस्तों, इनके हम बारे में डिटेल से एक एक करके जानेंगे और वो जानेंगे दोस्तों इन आर अपकमिंग वीडियोस दोस्तों।